आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा सवाल है निम्न फलनों के लेखाचित्र बनाइए और यहाँ पर फलन है y बराबर तीन sine two theta plus pi बटा तीन। तो आइए इस सवाल को हल करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर साइन का फलन दे रखा है, तो सबसे पहले मैं y बराबर साइन एक्स की बात करूंगा। तो y बराबर साइन एक्स हमारे पास x belongs to r के लिए इसका जो परिसर होता है वो होता है y belongs to minus one से वन के बीच में, और इसका जो ग्राफ आएगा वो हमारे पास कुछ इस तरह आ जाएगा। साइन एक्स का जो ग्राफ होता है वो हमारे पास कुछ इस तरह आता है। ये हमारे पास एक्स अक्ष हो जाती है, ये होता है हमारे पास जीरो, ये होता है वाई अक्ष, और ये होता है हमारे पास पाई बटा दो, फिर आता है पाई, और फिर क्या आता है टू पाई। साइन एक्स का आवर्तकाल होता है हमारे पास टू पाई, मतलब प्रत्येक टू पाई अंतराल के पश्चात साइन एक्स का ग्राफ वापस इसी प्रकार रिपीट होगा, आवर्ती होगा, मतलब ये ग्राफ इसी प्रकार चलता जाता है। टू पाई अंतराल के पश्चात वापस रिपीट होगा, यहाँ पर भी टू पाई अंतराल के लिए इसी प्रकार आएगा, फिर वापस वही ग्राफ इसी प्रकार ये आगे की तरफ चलता जाएगा। और इसका जो आयाम होता है वो हमारे पास कितना होता है, प्लस का एक, मतलब इसका अधिकतम मान हमारे पास कितना होता है प्लस एक, और न्यूनतम मान हमारे पास कितना होता है माइनस का एक। अब यहां पर हमें जो फलन दे रखा है उसका आवर्तकाल किस प्रकार निकालूंगा, तो y बराबर साइन एक्स का आवर्तकाल टू पाई होता है, तो sine a x plus b का आवर्तकाल होता है हमारे पास टू पाई बटा ए। तो यहां पर इसका आवर्तकाल हमारे पास क्या हो जाएगा, यहां पर ए एक्स प्लस बी, तो ए का मान कितना है दो, तो इसका आवर्तकाल हो जाएगा टू पाई बटा दो, मतलब इस फलन का आवर्तकाल हो जाएगा हमारे पास पाई। दूसरी चीज यहां पर हमारे पास गुणा में क्या आ रहा है, तीन आ रहा है, मतलब अधिकतम मान कितना आ जाएगा इसका, तो अधिकतम मान कितना रहेगा प्लस का एक, प्लस का एक गुणा तीन होगा तो इसका अधिकतम मान कितना आ जाएगा प्लस का तीन, और न्यूनतम मान कितना आ जाएगा माइनस का तीन, मतलब इसका आयाम हमारे पास कितना हो जाएगा, इस फलन का आयाम हो जाएगा हमारे पास तीन, इस फलन का आयाम हो जाएगा हमारे पास तीन। अगर इसका ग्राफ बनाऊं तो ये आ जाएगा हमारे पास, ये हमारे पास एक्स अक्ष, ये है हमारे पास वाई अक्ष। अब यहां पर जब x का मान जीरो था तब साइन का मान कितना होता है, साइन x जीरो कब होता है, जब थीटा का मान जीरो हो, मतलब इस पूरे का मान अगर टू थीटा प्लस पाई बटा तीन का मान टू थीटा प्लस पाई बटा तीन का मान जब जीरो के बराबर होगा तब इसका इस y का मान कितना आ जाएगा जीरो के बराबर, मतलब यहां से थीटा का मान कितना आ जाएगा, थीटा का मान आ जाएगा हमारे पास पाई बटा तीन, माइनस का इधर जाएगा तो माइनस का पाई बटा तीन और दो का गुणा होगा तो ये क्या आ जाएगा माइनस का पाई बटा छह। तो यहाँ पर एक्स अक्ष पर हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पर y बराबर साइन एक्स नहीं है, हमारे पास थीटा का फलन है, तो एक्स अक्ष पर तो हमारे पास आ जाएगा थीटा, और थीटा का मान माइनस पाई बटा छह मतलब मूल बिंदु के इस तरफ, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा माइनस पाई बटा छह। जब माइनस पाई बटा छह होगा तब हमारे पास y का मान क्या होगा जीरो, मतलब ये ग्राफ हमारे पास यहां से स्टार्ट होगा और इस प्रकार चलेगा।
और इसका जो आवर्तकाल है वो हमारे पास कितना है? पाई है। अब यहाँ पर थीटा का मान ज़ीरो हो गया, उसके बाद थीटा का हमारे पास साइन एक्स का मान अधिकतम को कब होता है? प्लस एक, जब एक्स का मान कितना हो, थीटा का मान कितना हो, पाई बटा दो। मतलब यहाँ पर हमारे पास थीटा की जगह क्या है? टू थीटा प्लस पाई बटा तीन, इसका मान पाई बटा दो के बराबर होगा, तब हमारे पास ये अधिकतम होगा। तो पाई बटा दो माइनस पाई बटा तीन हो जाएगा पाई बटा छह, तो थीटा का मान आ जाएगा हमारे पास पाई बटा बारह। तो जब पाई बटा बारह हो, थीटा बराबर हमारे पास पाई बटा बारह हो, मतलब ज़ीरो से बड़ी संख्या आएगी पाई बटा बारह, तब साइन एक्स का मान अधिकतम होगा प्लस का एक, और यहाँ पर तीन गुणा में, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये मान आ जाएगा हमारे पास प्लस का तीन। इसको और आगे हम ग्राफ अच्छे से बना लेते हैं, ये हमारे पास हो जाएगा। अब इसके बाद हमारे पास क्या आता है, ज़ीरो पाई बटा दो, फिर आता है पाई, साइन पाई का मान कितना होता है ज़ीरो, तो टू थीटा प्लस पाई बटा तीन को किसके बराबर रखूंगा, पाई के बराबर, तो टू थीटा प्लस पाई बटा तीन बराबर आ जाएगा पाई, तो यहां से पाई माइनस पाई बटा तीन, तो ये हो जाएगा टू पाई बटा तीन, और टू थीटा का गुणा करूंगा तो ये हो जाएगा हमारे पास थीटा बराबर आ जाएगा पाई बटा तीन, तो ये आ जाएगा हमारे पास पाई बटा तीन। इसी प्रकार यहां पर टू पाई रखूंगा, टू थीटा प्लस पाई बटा तीन को, टू थीटा प्लस पाई बटा तीन को हम किसके बराबर रखेंगे, टू पाई के बराबर रखेंगे, तो यहां से क्या आ जाएगा टू पाई माइनस पाई बटा तीन, तो ये हो जाएगा पांच पाई बटा तीन और दो का गुणा होगा तो थीटा का मान आ जाएगा पांच पाई बटा छह, तो ये अंतराल हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास पांच पाई बटा छह। मतलब यहां पर ये लंबाई तो हमारे पास कितनी हो जाएगी, जीरो से पांच पाई बटा छह, और ये हो जाएगी हमारे पास जीरो से माइनस पाई बटा छह मतलब पाई बटा छह, और दोनों को जोड़ूंगा तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा पांच पाई बटा छह प्लस पाई बटा छह, ये हो जाएगा हमारे पास छह पाई बटा छह मतलब पाई। तो यही हमारे पास इसका आवर्तकाल था। अतः ये हमारे पास y बराबर तीन साइन, ये हमारे पास मिनिमम मान हो जाएगा यहाँ पर माइनस का तीन, तीन sine two theta plus pi बटा तीन का ग्राफ हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।